नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की video में हम धन ये जो application है इसके ऊपर watchlist किस तरीके से बना सकते हैं इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी देने वाले हैं। अब धन के दो एप्लीकेशंस आते हैं, एक होता है ऑप्शन ट्रेडिंग का application जो कि पर्पल कलर का आता है और एक होता है धन का इन्वेस्टमेंट का application जो कि ग्रीन कलर का आता है। तो ग्रीन कलर का जो application है जो आप लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक होल्डिंग करने के लिए यूज़ करते हैं या बाय सेल इक्विटी करने के लिए करते हैं, उसके ऊपर watchlist कैसे बनाते हैं मैं बना बताने वाला हूं। और जो ऑप्शन ट्रेडिंग का application है उसके ऊपर भी ज़रूर मैं आपको बताऊंगा कि watchlist कैसे बनाई जाती है। तो video को एंड तक देखें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब करें। और धन में अगर अकाउंट ओपन नहीं किया है तो करो ना भाई, क्यों वेट कर रहे हो? फ्री में अकाउंट ओपन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन लिंक में है। तो सबसे पहले तो हमने login कर दिया है Dhan application के अंदर। अब यहाँ पे हमें watchlist बनानी है। अब सबसे पहले तो जानते हैं कि हम watchlist क्यों बनाते हैं। वेटिंग लिस्ट नहीं है, ये watchlist है। डब्ल्यू एल का मतलब बहुत रेल जो यूज़ करते हैं उनको पता लगेगा वेटिंग होगा, watchlist है। अगर हमारे कोई फेवरेट स्टॉक्स है, कोई फेवरेट ई टी एफ्स है, कोई फेवरेट म्यूचुअल फंड्स है और हम उसे ट्रैक करना चाहते हैं, तो बार बार तो आप सर्च बटन पे जाओगे और उसको सर्च करोगे नहीं, आपका टाइम वेस्ट होगा। तो ये टाइम वेस्ट ना हो इसीलिए हम क्या करते हैं, watchlist बनाते हैं ताकि एक जगह पे सारा हम देख सकें, सारी चीज़ें हम देख सकें एक जगह पे और ट्रैक कर सकें। अब इसके लिए हमें जाना होगा watchlist के अंदर। अब ये watchlist आप देख रहे हो, फर्स्ट watchlist इनकी अवेलेबल होती है। धन की एफ एन ओ की watchlist ये खुद बना के देते हैं आपको, और निफ्टी की watchlist ये मैंने बनाई है। मैं आपको बता देता हूँ, ये निफ्टी की मैंने बनाई है जिसमें मैंने आई एक्स रखा हुआ है। फर्स्ट watchlist आपके पास अवेलेबल होगी और धन की एफ एन ओ की watchlist आपके पास अवेलेबल होगी। अब ये बनी बनाई watchlist इनकी हो जाती है। यहाँ से आप निफ्टी की watchlist, उसका ऑप्शन चेन देख सकते हो, बैंक निफ्टी को ट्रैक कर सकते हो, उसका ऑप्शन चेन देख सकते हो, निफ्टी का स्पॉट प्राइस, बैंक निफ्टी का स्पॉट प्राइस आपके सामने यहाँ पे देखने के लिए आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप इसे ट्रैक कर सकते हो कि कब हुआ है, कब ऐड किया है, क्या सारी चीज़ें हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको डिटेल में देखने के लिए मिलती है। लेकिन अगर आपको watchlist में कोई स्टॉक ऐड करना है तो क्या करना पड़ेगा, तो आपको करना पड़ेगा सबसे पहले तो यहाँ पे पीछे जाना है, सर्च ऑप्शन में कोई स्टॉक ढूंढना है। अब कहाँ पे आपको ये सर्च ऑप्शन में तीन आंकड़े, स्टॉक का नाम जो है वो तीन आंकड़े, पहले तीन इनिशियल्स देने पड़ेंगे। जैसे मुझे U P L United Phosphorus, ये मुझे स्टॉक ऐड करना है, तो ये देखो ये स्टॉक यहाँ पे आ गया। अब मुझे अगर इसको ऐड करना है तो इस ऐड बटन के ऊपर मुझे क्लिक करना पड़ेगा, ये स्टॉक हमारा watchlist में ऐड हो गया है। उसके अलावा अगर कोई और स्टॉक ऐड करना है, जैसे कि पी ई एल हो गया, तो पिरामल एंटरप्राइजेस का स्टॉक यहाँ पे आ गया, तो हम इसे ऐड कर सकते हैं। तो हमने ये जो आपका फ्लैग जो है वो ऐड हो जाता है, वो आपका watchlist में ऐड हो जाता है। अब आप कह रहे हो कि स्टॉक ऐड करके दिखाया है, कोई फ्यूचर भी ऐड करके दिखाओ, तो पीएल का फ्यूचर आपके सामने यहाँ पे अवेलेबल है। ये देखो पीएल का फ्यूचर है, मई का फ्यूचर है, जून का फ्यूचर है, कॉल्स भी यहाँ पे अवेलेबल है, पुट्स भी अवेलेबल है। तो जो भी watchlist में आपको चीज़ ऐड करनी है उसको आपको प्रॉपर तरीके से यहाँ पे लिखना होगा। जैसे मुझे यहाँ पे निफ्टी का कॉल ऑप्शन ऐड करना है तो मैं यहाँ पे टाइप करूँगा निफ्टी और निफ्टी का पूरा डिटेल आ गया। अब निफ्टी 50 मैं यहाँ पे टाइप करूँगा, उसके बाद जो स्ट्राइक प्राइस मुझे सेलेक्ट करनी है यानी कि 22,500 की स्ट्राइक प्राइस मुझे यहाँ पे सेलेक्ट करनी है, तो आया नहीं, क्यों नहीं आया देखते हैं। निफ्टी 22,500 सिर्फ टाइप करेंगे, निफ्टी 50 टाइप करने की ज़रूरत नहीं है। वीकली एक्सपायरी, क्योंकि सबको पता है ऑप्शन की जो एक्सपायरी होती है इंडाइसेस की वो वीकली और मंथली होती है, तो जो वीकली होगी उसके यहाँ पे डब्ल्यू लिखा हुआ आ जाएगा और उसकी एक्सपायरी की डेट भी आपको सामने यहाँ पे दिखाई देगी। आपको कॉल ऑप्शन ऐड करना है तो कॉल, पुट ऑप्शन ऐड करना है तो पुट, ये सारी डिटेल आपके सामने दिखाई देती है। आप जो भी चीज़ यहाँ पे ऐड करना चाहते हो उसको आपको प्लस बटन करना पड़ेगा। यहाँ पे हमने प्लस बटन कर दिया। अब ये पूछ रहा है कि एग्जैक्टली कौन सी watchlist में मुझे ऐड करना है। अब पहले नहीं पूछा था क्योंकि हमने ये ऑप्शन का सिलेक्ट किया है, तो ये पूछ रहा है कि कौन सी watchlist में ऐड करोगे। तो आप एफ एन ओ की watchlist में ऐड कर सकते हो, निफ्टी की watchlist में ऐड कर सकते हो, या नई कोई watchlist बना के उसमें भी ऐड कर सकते हो। मुझे करना है निफ्टी की watchlist में तो मैं उसको सिलेक्ट कर दूंगा, तो ये निफ्टी वाली watchlist में ऐड हो जाएगा। फिर से अगर मुझे पुट ऐड करना है तो सेम मैं यहाँ पे ऐड कर दूंगा। ये देखो तीन ऐड हो गए ऑलरेडी। अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि निफ्टी के watchlist में ऑलरेडी तीन स्टॉक ऐड है, तो इससे ज़्यादा ये ऐड नहीं कर पा रहा है, तो किसी और watchlist में करना पड़ेगा। ये देखो किसी और watchlist में ऐड कर दिया। अब क्लोज करते हैं और देखते हैं watchlist का क्या यहाँ पे सीन है। तो watchlist में जाएंगे तो हमने क्या क्या ऐड किया था। सबसे पहले तो हमने ये पुट ऐड कर दिया था, निफ्टी ऐड कर, निफ्टी तो ऑलरेडी था। फर्स्ट watchlist में हमने क्या ऐड किया था वो भी देखते हैं। यूनाइटेड फॉस्फोरस ऐड किया था, उसके बाद, अ, जो है वो पिरामल एंटरप्राइजेस ऐड किया था और निफ्टी का कॉल हमने यहाँ पे ऐड किया था। तो इतने सारे स्टॉक्स हमने यहाँ पे ऐड कर दिए हैं। अब सेटिंग्स में अगर आप जाते हो तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको क्या करना है। ऐड न्यू watchlist आप कर सकते हो। आप यहाँ पे क्या देखना चाहते हो, open is equal to high देखना चाहते हो, open is equal to low देखना चाहते हो तो उसको ऑन कर सकते हो। परफॉर्मेंस आप सिंस ऐड, आपने जब से ऐड किया है तब से परफॉर्मेंस आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। अब ऐड न्यू watchlist करना है तो सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना पड़ेगा, watchlist को नाम देना पड़ेगा। मैं इसको ए बी सी डी नाम दे देता हूँ और ऐड कर देता हूँ। अब यहाँ पे आपको पता चलता है जब नई watchlist आप ऐड करोगे तो एक watchlist में ज़्यादा से ज़्यादा 20 स्टॉक आप ऐड कर सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते।
तो 20 ही स्टॉक आपको एक watchlist में ऐड करने का मौका मिलता है, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते। watchlist आप कितनी भी बना लो कोई दिक्कत नहीं है, आप 1000 watchlist बना लो, लेकिन एक watchlist में 20 ही स्टॉक ऐड हो जाएंगे। तो इसको हमने कर दिया, इसको क्लोज करते हैं। नई watchlist हमने बनाई है। अब नई watchlist के ऊपर जैसे ही हमने क्लिक किया तो यहाँ पे व्यू एंड एडिट का ऑप्शन आ गया, रीनेम का ऑप्शन आ गया और डिलीट का भी ऑप्शन आ गया। मुझे ये watchlist डिलीट करनी है तो मैं यहाँ से डिलीट कर सकता हूँ। जैसे मुझे निफ्टी की watchlist डिलीट करनी है तो सिंपली मैं इसके ऊपर क्लिक करके कर दूंगा, निफ्टी की watchlist हमारी डिलीट हो गई है। अब A B C D watchlist में कोई स्टॉक ऐड नहीं किया है तो ऐड टू watchlist के ऊपर करेंगे तो यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं और उसके बाद ऐड कर सकते हैं। जैसे टाटा स्टील को ऐड करना है तो हमने यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया तो टाटा स्टील पूरा ओपन हो गया। अब watchlist के अंदर जाएंगे तो आप यहाँ पे भी ऑप्शन आता है, ये देखो watchlist के ऊपर क्लिक करोगे तो आप ए बी सी डी में ऐड करना चाहते हो तो ए बी सी डी में ऐड हो गया। क्लोज करोगे तो उस पर्टिकुलर watchlist में वो स्टॉक ऐड होता हुआ आपको दिखाई देगा। ये देखो टाटा स्टील का स्टॉक जो है वो A B C D watch list में ऐड हो गया है। तो इस तरीके से आप watchlist बना सकते हो, उसमें स्टॉक ऐड कर सकते हो और आप जो भी यहाँ पे ढूंढ रहे हो इन्वेस्टमेंट के लिए वो भी आप ऐड कर सकते हो। जैसे मुझे ई टी एफ ऐड करना है तो मैं यहाँ पे ई टी एफ सर्च करूँगा तो ई टी एफ डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पे आपको मिल गए हैं, उसको भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। जैसे I T का ई टी एफ हमने ऐड कर दिया, निफ्टी फिफ्टी का ई टी एफ, निफ्टी फिफ्टी का ई टी एफ अगर हमको ऐड करना है तो वो भी आप कर सकते हो। अब ये ए बी सी डी में ऐड नहीं हो रहा है, इसका क्या चक्कर है मैं थोड़ा सा चेक करता हूँ। तो इसको नहीं ऐड करते हम। गोल्ड ई टी एफ को ऐड करने के लिए भी ये इन watchlist 4 ही हो गए, तो कोई दिक्कत नहीं। आप देखते हैं हम क्या हो गया है इसका पूरा डिटेल। ये देखो निफ्टी फिफ्टी का भी ई टी एफ ऐड हो गया है, वो दिखा रहा था नहीं ऐड हो रहा है लेकिन ऐड हो गया है। ये देख सकते हो आप, गोल्ड ई टी एफ ऐड हो गया, निफ्टी फिफ्टी का ई टी एफ ऐड हो गया, I T का ई टी एफ ऐड हो गया और टाटा स्टील तो हमने ऐड कर ही रखा था। तो इस तरीके से आप इसे ऐड कर सकते हैं। और अगर मुझे म्यूचुअल फंड देखना है तो उसका थोड़ा सा देख लेते हैं। तो अगर मैं, मैं यहाँ पे म्यूचुअल फंड डाल देता हूँ तो ये देखो मिराए एक्सिस म्यूचुअल फंड का ई टी एफ ऐड हो जाएगा। म्यूचुअल फंड यहाँ पे ऐड नहीं हो रहा है तो इसकी अलग सी एक हम क्या करेंगे, थोड़ा सा watchlist बना के देखेंगे। होम पेज पे जाते हैं और म्यूचुअल फंड के अंदर जाते हैं। अब यहाँ पे म्यूचुअल फंड के अंदर आप जाओगे तो म्यूचुअल फंड के अंदर आपको watchlist का यहाँ पे कोई सिंबल तो नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन डिफरेंट डिफरेंट म्यूचुअल फंड्स आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो म्यूचुअल फंड होम के अंदर आप watchlist तो नहीं बना सकते, पोर्टफोलियो आप यहाँ पे देख सकते हो, लेकिन watchlist का कोई ऑप्शन हमें यहाँ पे फिलहाल तो नहीं दिखाई दे रहा है, तो शायद म्यूचुअल फंड की watchlist आप नहीं बना सकते। तो मैं थोड़ा सा शुरुआत में गलत बोल दिया कि म्यूचुअल फंड आप ऐड कर सकते हो, तो फिलहाल तो नहीं दिखाई दे रहा है। तो ये तो हमने देख लिया कि स्टॉक्स और निफ्टी फिफ्टी का ई टी एफ वगैरह कैसे ऐड करते हैं। अब जो दूसरा application है इनका, जो ऑप्शन ट्रेडिंग के लिए है उसकी भी अलग से watchlist बनती है, वो आप देख सकते हो। यहाँ पे हम watchlist में अगर हम जाएंगे तो उसके ऊपर आप देख सकते हो कि सेम watchlist हमें देखने के लिए मिल रहा है। निफ्टी की watchlist है, धन एफ एन ओ की watchlist है और फर्स्ट watchlist है। तो ये बेसिक watchlist आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। अब इसमें अगर आपको एडिशन करनी है किसी कॉल की, किसी पुट की, तो आप ऐड कर सकते हो। जैसे बैंक निफ्टी मुझे ऐड करना है तो मैं बैंक निफ्टी टाइप करूँगा और 47,000 का अगर मुझे कॉल या पुट ऐड करना है तो वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। 3 अप्रैल की एक्सपायरी है, पुट है, कॉल है, तो इसको ऐड करते जाओ। ये देखो ऐड हो गया, तो दोनों ऐड हो गए हैं। अब कहाँ पे ऐड हुआ है वो हम थोड़ा सा देखते हैं, इसको क्लोज करेंगे। ये देखो बैंक निफ्टी का कॉल और पुट हमने यहाँ पे ऐड कर दिया है, जिसकी प्राइस आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इस तरीके से आप ऑप्शन ट्रेडिंग application के ऊपर भी watchlist बना सकते हो आपके फेवरेट ऑप्शंस की, फ्यूचर्स की, और जो इन्वेस्टमेंट का application है उसके ऊपर भी आप ईटीएफ या स्टॉक की अलग से watchlist बना सकते हो। उसको डिलीट भी कर सकते हो, उसको आप एडिट भी कर सकते हो और उसका रीनेम भी कर सकते हो। तो ये है पूरा तामझाम watchlist का। I hope आपको watchlist के बारे में video अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी, किस तरीके से watchlist बनानी है, क्यों बनानी होती है, किस तरीके से आपको एडिट करना है, किस तरीके से स्टॉक ऐड करना है, सारी डिटेल जानकारी आपको दे दी गई है। I hope आपको video अच्छा लगा हो, video पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।